नमस्कार लीडर, मैं ध्रुव कुमार। आप इस वीडियो के माध्यम से CRU को WCRU में कन्वर्ट करने से क्या फ़ायदा है इसके बारे में जानेंगे। साथ में मैथमेटिक्स कैलकुलेशन जानेंगे कि किस तरीके से फार्मूला से उपयोग करके 30 जून के बाद जो CRU को WCRU में अगर हम कन्वर्ट करते हैं तो जो फीस लग रहा है वो किस तरीके से बढ़ोतरी हो रहा है उसके बारे में जानेंगे। जैसे 1 जुलाई 2021 से 21 USDU होने वाला है, वो कैसे होगा उसका मैथमेटिक्स कैलकुलेशन भी बताएंगे। 1 अगस्त 2021 से एक सौ चार सौ इक्यावन USDU होने वाला है, इसके बारे में भी बताएंगे। 1 सितंबर 2021 से सात सौ इक्यावन USDU होने वाला है, इसके बारे में भी बताएंगे। पूरी जानकारी मैथमेटिक्स सब चीज़ इसमें बताने वाले हैं। साथ में हम WCRU में क्यों कन्वर्ट करें, इस तरीके से बहुत लोगों के मन में सवाल होते हैं, इस सारे सवालों के जवाब हम इसमें जानेंगे। और कुछ लोगों का कहना है कि सर हम CRU को रखना चाहते हैं, क्या सही रहेगा या नहीं, इसके भी बारे में हम जानकारी देंगे। और CRU का रेट कैसे बढ़ेगा, कुछ लोगों का ऐसा भी सवाल रहता है, इसके बारे में भी जानेंगे। और फ्यूचर में WCRU से डिविडेंड अच्छा खासा आना कब से शुरू हुआ होगा, इस तरीके से भी कुछ लीडर्स के सवाल होते हैं। इवेंट टीवी का फ्यूचर क्या है, इसके बारे में भी डिटेल से बताएंगे। USDU नहीं, बहुत लोगों के पास कन्वर्ट करने के लिए USDU नहीं होता है, वो कहाँ से USDU मिलेगा, कहाँ से परचेज करेंगे, उसके बारे में बना बताएंगे कि बहुत लोग की बनाया है लेकिन की फेस भूल गए, फिर वो दोबारा ओपन कैसे करें, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। साथ में कुछ लीडर्स ऐसे हैं जो गलतियाँ गलतियाँ की हैं कुछ डाउनलाइन का, और वो की बना करके रख लिए हैं, या तो उनके लिए क्या हो सकता है, और जिनके खो गए हैं वो उन वो क्या कर सकते हैं, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। बहुत लीडर्स ऐसे हैं जिनका कोई हेल्प नहीं कर पा रहा है, उनके लिए क्या हो सकता है। और बहुत लीडर्स का रहता है कि सर अच्छा खासा बोनस कब आना शुरू होगा, बोनस के भरोसे ही बैठे रहते हैं, उनके लिए कब से आना अच्छे से शुरू होगा, इसमें भी चर्चा करेंगे। और किस तरीके से सारे चीज़ों का CRU और WCRU का जो दोनों में डिफरेंस देखने को मिल रहा है एक्सचेंज में और आपका ग्लोबल यूनिट पे में, सामान्य के कब होगा और अच्छा रेट कब जाएगा दोनों में। CRU एक्सचेंज में बहुत लोगों का रहता है मन में सवाल कि सर CRU एक्सचेंज में हम लेते हैं तो सस्ता पड़ता है और वही WCRU जी पे से ख़रीदते हैं तो महंगा पड़ता है, तो हम वहाँ से क्यों ख़रीदें, इस टाइप से भी सवाल रहते हैं। सारे सवालों के जवाब आप इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे, तो आप इस वीडियो को पूरी लास्ट तक देखिए। बहुत सारे आपके हो सकता है कि सवाल इसमें क्लियर हो हो जाएंगे इससे रिलेटेड, कैलकुलेशन से रिलेटेड और बाकी जितना मैं बोला इससे संबंधित। बाकी अन्य वीडियो में मैं कोशिश करूंगा, अगर आप लोगों का और भी कोई ऐसा लगता है कि किसी विषय पर वीडियो बनाना चाहिए तो उसमें ज़रूर बनाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस टाइप से कन्वर्जन का रेशियो दिखाई दे रहा था। अभी करंट में आपका एक CRU में एक USDU, किस तरीके से एक, एक CRU से लेके नौ सौ निन्यानवे CRU तक अगर करते हैं तो एक USDU लगता है। इसी टाइप से द-, एक हज़ार से लेके नौ, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे CRU Covert करते हैं तो दो USDU लगता है। और दस हज़ार से लेके निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे CRU अगर कन्वर्ट करते हैं तो तीन USDU लगता है। इसी टाइप से एक लाख से लेकर के नौ लाख नौ सौ निन्यानवे, निन्यानवे हज़ार, नौ लाख, नौ लाख, नौ लाख, नौ लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे CRU से में पाँच USDU लग रहा है। इसी टाइप से दस लाख से लेकर के निन्यानवे लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे CRU अगर कन्वर्ट करते हैं तो दस USDU लगता है। इसी टाइप से अगर दस लाख प्लस CRU अगर कोई कन्वर्ट करता है तो सौ USDU लगता है। ये वन टाइम कोई परचेज अगर किया है, वन टाइम कोई पैकेज बाय किया है, ये उनके लिए है। लेकिन कुछ लीडर्स ऐसे हैं जो रेफरल इनकम से CRU को अर्जित किया है, उनको बोनस के तौर पे मिला है, तो कहीं ना कहीं वो पार्ट पार्ट में उनको अर्जित हुआ है, मिला है, तो उसमें एक्स्ट्रा चार्ज जुड़ जाएंगे, क्योंकि जितना पार्ट पार्ट में आप खरीदी किए होंगे उतना ज़्यादा USDU extra लगेगा। उस हिसाब से आपके पोर्टफोलियो में कितना USDU लग रहा है, आ, कन्वर्ट USDU के ऑप्शन को क्लिक करने के बाद ऑल सेलेक्ट करने करते ही आपको टोटल दिखाई देगा कि कन्वर्ट करने में कितना अभी लग रहा है। लेकिन अभी जो कैलकुलेशन के अनुसार अभी बहुत बेहतरीन है। तीस तारीख तक आप लोग सभी लोग कन्वर्ट कर लीजिए, अपने टीम को भी करा लीजिए। इस सुनहरा मौका को अपने हाथ से न जाने दें, दोबारा इस तरीके से मौका नहीं मिल पाएगा। मैथमेटिक्स कैलकुलेशन कुछ इस तरीके से होगा, जैसे सौ हज़ार CRU को अगर WCRU में बदलते हैं तो तीस जून तक आपका देख सकते हैं कि अगर नौ सौ निन्यानवे CRU में मात्र एक USDU लग रहा है। एक जुलाई से बढ़ कर के इक्यावन USDU हो जाएगा, एक अगस्त चार सौ इक्यावन और एक सितंबर से बढ़ कर के सात सौ इक्यावन USDU हो जाएगा। तो देख सकते हैं इतना बड़ा बढ़ोतरी देखने को मिलेगा। तो आप इस चीज़ से जितना जल्दी हो सके कन्वर्ट कर लीजिए। अब यहाँ पे देख सकते हैं कन्वर्ट किस तरीके से कन्वर्ट हो रहा है। UGPay Group में जो WCRU है और एक्सचेंज में CRU है, तो दोनों का कंपेयर किस तरीके से करके एक परसेंट WCRU के रेट से यहाँ पे ग्रोथ होके और टोटल, टोटल कमीशन पेड और USDU के रूप में जो लग रहा है वो कुछ इस तरीके से लग रहा है। एक सात दो हज़ार इक्कीस से चार सात दो हज़ार इक्कीस तक जो Moscow समय है उसके अनुसार WCRU Covert करने पे जीरो पॉइंट वन डॉलर लग रहा है।
अभी मतलब इसमें बढ़ोतरी किया जा रहा है। तो जब बढ़ोतरी किया जाएगा तो उसके अनुसार कैलकुलेशन कुछ अलग होगा। उसी तरीके से इसमें पाँच सात दो हज़ार इक्कीस से लेकर तेरह सात दो हज़ार इक्कीस तक WCRU में ज़ीरो पॉइंट टू डॉलर का बढ़ोतरी होगा। चौदह सात दो हज़ार इक्कीस से लेकर बीस सात दो हज़ार इक्कीस तक W C R A zero point three dollar का बढ़ोतरी होगा। इक्कीस सात दो हज़ार इक्कीस से लेकर इकतीस सात दो हज़ार इक्कीस तक WCRU में zero point four zero point four dollar का बढ़ोतरी होगा। इसके U S D U U S D U में बढ़ोतरी होगा इसके Covert करने में। उसी तरीके से एक आठ दो हज़ार इक्कीस से लेकर के इक्कीस के बाद दो आठ दो हज़ार इक्कीस के बाद zero point zero point five dollar बढ़ोतरी होगा USDU में, तो एक्स्ट्रा बढ़ते जाएगा। तो कुछ कैलकुलेशन बढ़ते जाएगा, हर महीने कुछ इस तरीके से बढ़ेगा। एक जुलाई से लेकर एक जुलाई 2021 में zero point one U S D अगर बढ़ता है, मैथमेटिक्स कैलकुलेशन अगर आप, आप देखते हैं इसको, तो हज़ार हज़ार CRU और इसके बाद zero point one U S D U minus zero point zero point zero five U S D U plus एक USDU, इस तरीके से आप कैलकुलेशन अगर इसका आप निकालते हैं तो हज़ार U S D U into zero point zero five plus एक USDU यानी पचास USDU प्लस एक USDU टोटल इक्यावन USDU इस टाइप से लगेगा आपका हज़ार USDU में अगर वन टाइम कोई परचेज किया है तो। इसके अलावा बहुत सारे लीडर हैं जो ये वन टाइम ना करके पार्ट पार्ट में उनको बोनस के तौर पर मिला है तो उनका एक्स्ट्रा चार्ज भी लगेगा। उससे अच्छा है कि पहले आप Covert करके रख लें, इस तरीके से एक्स्ट्रा चार्ज देने का नौबत ना आए। इसके बाद पाँच सात दो हज़ार इक्कीस से लेके सत्रह सात दो हज़ार इक्कीस में ज़ीरो पॉइंट टू डॉलर की बढ़ोतरी किया जाएगा। उस हिसाब से आप अगर कैलकुलेशन उसी तरीके से देखेंगे तो पाँच पाँच से सत्रह जुलाई 2021 से zero point two S D बढ़ता है तो हज़ार C R U zero point two minus zero point zero five plus एक USDU, उस हिसाब से कैलकुलेशन लगाएंगे तो 150 प्लस एक USDU, मैथमेटिक्स इस टाइप से कैलकुलेशन आप कर सकते हैं तो एक सौ इक्यावन USDU लगेगा। तो देख सकते हैं कैसे बढ़ते जा रहा है आपका चार्ज। तो उससे अच्छा है कि पहले आप Covert करके रखें, जब नहीं कर पाए हैं तो अपने टीम को बोल करके अब USDU की व्यवस्था करके अब जितना जल्दी हो सके Covert कर लें। अगर USDU नहीं मिल पा रहा है कहीं से, कोई व्यवस्था नहीं हो पा रहा है तो संपर्क कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि हर संभव सभी का हेल्प करके और सभी को USDU दिला करके सभी को Covert करवाने में मदद कर सकूं। इसी तरीके से बढ़ेंगे चौदह सात दो हज़ार इक्कीस से लेके बीस सात दो हज़ार इक्कीस तक इसी टाइप से ज़ीरो पॉइंट थ्री डॉलर की बढ़ोतरी किया जाएगा। उस हिसाब से चौदह से इक्कीस चौदह से बीस जुलाई 2021 तक zero point three U S D, अगर हज़ार CRU Covert करेंगे तो zero point three minus zero point zero five plus एक USDU, तो उस हिसाब से दो सौ पचास प्लस एक USDU, टोटल दो सौ इक्यावन USDU यहाँ पे लगेगा अगर आप इस बीच में कन्वर्ट करते हैं तो। अगर एक्स्ट्रा कई पार्ट पार्ट में बोनस के तौर पे आया है तो एक्स्ट्रा चार्ज और भी लग सकता है। आप बाय करते हैं तो एक्स्ट्रा बाय किए होंगे, पार्ट पार्ट में किए होंगे तो एक्स्ट्रा भी लग सकता है। कन्वर्ट में जाने के बाद ही आपको क्लियर इसका जानकारी मिल पाएगा कि कितना आपका लग रहा है। तो इस चीज़ का बेनिफिट पहले इसीलिए सभी को बोला जा रहा है। इसी तरीके से अगर आप इक्कीस सात दो हज़ार इक्कीस से लेके इकतीस सात दो हज़ार इक्कीस तक डब्ल्यू सी आर में आप कन्वर्ट करते हैं तो जीरो पॉइंट फोर डॉलर का बढ़ोतरी के साथ में आपको एक्स्ट्रा USDU लगेगा। इसलिए कुछ इस तरीके से होगा। इक्कीस से इकतीस जुलाई तक zero point four U S D U बढ़ता है तो आपके पास अगर हज़ार CRU है उसको कन्वर्ट करते हैं तो zero point four minus zero point zero five plus एक USDU, तो उस हिसाब से तीन सौ पचास प्लस एक USD तीन सौ इक्यावन USDU लगेगा अगर हज़ार है तो। उस अनुसार आपके पास एक्स्ट्रा है या ज़्यादा है तो आप अपने हिसाब से कैलकुलेशन निकाल सकते हैं, या तो आप उस समय आप अपने वॉलेट के अंदर आप जा कर के blockchain के अंदर जा कर के आप कन्वर्ट WCRU में क्लिक करेंगे, ऑल सेलेक्ट करेंगे तो दिखाई देगा कि आपके पास कितना है। तो आपको पहले से विचार बना लेना है कि मेरे को कितना कन्वर्ट करना है और कब तक कन्वर्ट करना है। प्री प्लानिंग बना लीजिए ताकि इस तरीके से एक्स्ट्रा पे ना करना पड़े। एक, एक आठ दो हज़ार इक्कीस के बाद आपका WCRU का अगर कन्वर्ट आप करते हैं CRU को तो ज़ीरो पॉइंट फाइव डॉलर एक्स्ट्रा बढ़ोतरी हो जाएगा USDU में। आप कैलकुलेशन करेंगे तो कुछ इस तरीके से एक अगस्त दो हज़ार इक्कीस zero point five U S D U करते हैं तो हज़ार अगर आपके पास CRU है तो zero point five minus zero point zero five plus एक USDU कैलकुलेशन के अनुसार चार सौ पचास प्लस एक USDU टोटल चार सौ इक्यावन USDU लगेगा। आप देख सकते हैं हज़ार CRU को कन्वर्ट करने में चार सौ इक्यावन USDU, तो सोच सकते हैं उस हिसाब से अगर देखा जाए तभी ज़ीरो पॉइंट फाइव सेंट चल रहा है, नहीं अभी पचास सेंट चल रहा है WCRU. अगर UGPay ग्रुप्स में बात करेंगे तो उस हिसाब से ही पड़ जाएगा अगर कैलकुलेशन लगाएंगे तो, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा कि पहले से कन्वर्ट करके रखिए, क्योंकि WCRU हमारा एस टी ओ बेस है तो उस हिसाब से धीरे धीरे बढ़ोतरी करके वहाँ तक प्राइस किया जा रहा है। इसी तरीके से अगस्त एंड होने के बाद सितंबर में फिर से रेट बढ़ जाएगा और आपका सितंबर में कुछ एक सितंबर 2021 zero point eight U S D U लगेगा और हज़ार अगर CRU आप Covert करते हैं तो zero point eight minus zero point zero five plus एक USDU ऐसे कैलकुलेशन लगाएंगे तो सात सौ पचास प्लस एक USD टोटल सात सौ इक्यावन USDU लगेगा। तो आप देख सकते हैं कि आप उस समय तक, लेकिन WCRU का भी रेट बढ़ जाएगा UGPay Group में। अभी उतना नहीं है, अभी पचास सेंट पे चल रहा है, आने वाले समय में उसका भी बढ़ोतरी होते जाएगा। तो बहुत सारे बेनिफिट मिलेंगे अगर Covert आप कर लेते हैं तो। उसके बारे में भी अभी मैं डिटेल में बताता हूँ। तो इस तरीके से आप इस Covert करने का बेहतरीन अपॉर्चुनिटी से वंचित ना हो, इसका फ़ायदा लें, क्योंकि एक्स्ट्रा पे करने से अच्छा है कि टाइम से आप पे करके इसका बेनिफिट ले सकते हैं और सभी को लेना चाहिए। सबसे पहले आते हैं कि अगर हम लोग WCRU में Covert करते हैं तो क्या हमको फ़ायदा होगा। WCRU में अगर आप हम Covert करते हैं तो इसके सबसे बड़ा फ़ायदा है कि एस टी ओ बेस पे है, जो सेक से रजिस्टर्ड है, सिक्योरिटी कमीशन एक्सचेंज से अप्रूव्ड है, जो लाइफ टाइम आपको डिविडेंड्स मिलेंगे, रोड मैप और हर चीज़ आपका अप्रूवल है, किसी तरीके से कोई फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम होने की संभावना नहीं है। जैसे जैसे कंपनी के ग्रोथ होगा अकॉर्डिंग टू प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट से जो बेनिफिट होगा उस बेनिफिट बेनिफिट के अकॉर्डिंग आपको बोनस मिलेगा। तो बिल्कुल सिक्योर है, इसीलिए बड़े-बड़े इन्वेस्टर और सभी तरह से लोग इस बेनिफिट का लाभ लेने के लिए सभी लोग इसमें इन्वॉल्व होंगे आने वाले समय में। जैसे जैसे प्रोजेक्ट ग्रोथ होते जाएगा आने वाले समय में लोग जुड़ते जाएंगे और इसका बेनिफिट एक्स्ट्रा डिविडेंड के रूप में मिलते जाएगा। सबसे अच्छा बेनिफिट है कि आपको इसमें डिविडेंड भी मिलेगा, प्लस में से एस टी ओ बेस पे है, सेक से रजिस्टर्ड है और अभी जैसा लॉयल्टी बोनस मिल रहा है आने वाले समय में इसी का नाम डिविडेंड हो जाएगा। तो जैसे जैसे प्रोजेक्ट में ग्रोथ होगा आने वाले समय में बहुत बेहतरीन इसमें डिविडेंड मिलेगा, जिससे एक पैसिव इनकम के रूप में आपको यहाँ से बेनिफिट मिलेगा। साथ में WCRU में अगर आप Covert करते हैं, Covert करके स्टेकिंग लगाते हैं तो एक्स्ट्रा आपको यू एन टी बी का मिलता है, यू एन टी बी मिलता है और यू एन टी बी को आप परचेज, उसको कभी भी सेल कर सकते हैं, उसका बेनिफिट एक्स्ट्रा है। तो आपके ऊपर है कि आप उसको कितना सेल करना चाहते हैं। साथ में कैलकुलेशन को तो अब मैं आपको बता ही दिया कि किस तरीके से कैलकुलेशन इसमें है, तो उसको Covert करने से कितना आपको कैलकुलेशन लग रहा है उसको बता दिया। आ, बहुत लोगों का है CRU को WCRU में Covert क्यों करें, तो आपके ऊपर है, आपके डिसीजन के ऊपर है कि Covert करना है या नहीं करना है। दोनों का अपने अपने जगह में बहुत बेहतरीन है। CRU भी आने वाला समय में अच्छा ग्रोथ होगा। अभी ए, बहुत लीडर्स का कॉल आता है मेरे पास कि सर मैं Covert करूं या नहीं करूं, करूं तो कितना करूं। तो मेरे अनुसार आप आपका डिसीजन खुद का होगा, लेकिन मेरे अनुसार कम से कम बीस से पच्चीस परसेंट आपको CRU में भी रखना चाहिए, क्योंकि फ्यूचर आने वाले समय पे उसमें भी अलग अलग एक्सचेंज में लिस्टिंग होगा तो ग्रोथ देखने को मिलेगा और कहीं ना कहीं उसका भी वैल्यू बढ़ेगा और कभी भी मन चाहे आप उसको सेल्स कर सकते हैं। और WCRU में आप अगर रखते हैं तो WCRU में आने वाले समय में बहुत अच्छा डिविडेंड मिलेगा, लाइफ टाइम रहेगा, पैसे भी इनकम रहेगा, पीढ़ी दर पीढ़ी उसका बेनिफिट मिलेगा, ये सारे डिविडेंड मिलेगा। CRU में आपको डिविडेंड नहीं मिल पाएगा, ये आपके CRU में रखने से है। यही है कि अगर ग्रोथ होता है, रेट बढ़ता है तो उसको सेल आउट कर सकते हैं CRU को, WCRU को भी सेल आउट कर सकते हैं। आपका एक साल के लॉकिंग हो जाएगा, आप WCRU में कन्वर्ट करते हैं तो एक साल के बाद ही एक एक परसेंट रिलीज होगा, उसके अनुसार उसको सेल आउट कर पाएंगे या तो उसको सेल पर कर पाएंगे। आप कुछ CRU को रखना चाहते हैं तो बिल्कुल रख सकते हैं, आने वाले समय में बहुत अच्छा उसको भी बेनिफिट मिलेगा। और बहुत लोगों के मन में था कि सर CRU को रेट नहीं बढ़ रहा है, तो इसीलिए रेट नहीं बढ़ पा रहा था, क्योंकि CRU और WCRU में काफ़ी कंपेयर काफ़ी कंपेयर था, दोनों सेम नहीं होने की वजह से थोड़ा सा एक्स्ट्रा नहीं बढ़ पा रहा थे। अभी तक कंपनी के केवल यूनिटेक एक्सचेंज में लिस्टिंग होने की वजह से CRU केवल सेलर ज़्यादा होने की वजह से केवल सेल हो रहा था, ग्रोथ नहीं हो पा रहा था। आने वाले समय में अदर एक्सचेंज में लिस्टिंग होने के बहुत जल्द लिस्टिंग होने को देख लिस्ट होकर के देखने को मिलेगा चार से पाँच एक्सचेंज में, तो ऑब्वियसली रेट बढ़ना है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। तो जितना ज़्यादा है आप इसको होल्ड करके रख सकते हैं, अपना पोर्टफोलियो बना के रख सकते हैं। फ्यूचर में बहुत अच्छा डिविडेंड देखने को मिलेगा, बहुत सारा प्लानिंग प्रोजेक्ट के माध्यम से किया जा रहा है, तो आने वाले समय में बहुत अच्छा मिलेगा इसका WCRU के रूप में आप रखते हैं तो। बहुत लोग इवेंट भी आप बना के रखते हैं तो इवेंट भी एट बिलियन है, तो एट बिलियन के हिसाब से सप्लाई और डिमांड पे निर्भर करता है, उस हिसाब से ज़्यादा लोग इसका डिमांड करेंगे तो फ्यूचर में बहुत अच्छा इसको रेट बढ़ेगा और अच्छा ग्रोथ देखने को मिलेगा। USDU बहुत लीडर्स पास नहीं होने की वजह से वो अगर कन्वर्ट नहीं कर पा रहे हैं तो संपर्क करिए और मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को प्रोवाइड कर सक करके दूं। USDU परचेज करने के कई माध्यम हैं, जैसे card, master card, Visa card, bitcoin, crypto currency के माध्यम से भी आप कर सकते हैं। और जिनके पास कोई सुविधा नहीं है तो किसी भी लीडर से ले सकते हैं। और कोई लीडर आपका हेल्प नहीं कर पा रहा है तो नहीं कर पा रहा है तो उस कंडीशन में मेरे से संपर्क करके ले सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आप, आप लोगों को हर संभव प्रयास करके आप लोगों को दिलाऊं और कन्वर्ट करने में मदद करूं। कि बहुत लोग भूल चुके हैं तो दोबारा उनके लिए क्या होगा, तो उनके लिए लिख करके दिया हुआ है कि कोशिश किया जा रहा है कि उनके लिए दोबारा बनाने का ऑप्शन दिया जाए। आईटी डिपार्टमेंट से ऑलरेडी बात हुआ है, लेकिन अभी टाइम लगेगा, उसके कोई निश्चित नहीं आया है कि कब तक रहेगा। कोशिश किया जाएगा कि आने वाले समय पे उन लोगों के लिए भी कुछ न कुछ व्यवस्था किया जाएगा। तो आप धैर्य बना करके काम करें और आप लोगों के लिए ज़रूर दिया जाए। कुछ अपलाइनों ने गलत किया है, कुछ लोगों के की बना लिए या किसी तरीके से उनको होल्ड करके रखें, तो इस तरीके से बिल्कुल गलत है, इस पर पूरी कार्रवाई किया जाएगा। अगर कोई अगर इस तरीके से पाया जाता है तो उसकी अकाउंट फ्रीज हो जाएगी और बंद हो जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा, आईडी सारा चीज़ क्लोज हो जाएगा। फ्यूचर में किसी तरीके से बोनस डिविडेंड कुछ भी नहीं ले पाएगा। तो इस तरीके से गलती ना करें, क्योंकि कंपनी इस पर बहुत कड़ी निगरानी के साथ में इस पर काम चल रहा है, इस पर खोज किया जा रहा है। अगर इस तरीके से करते हुए पाया जाता है कोई भी लीडर तो उस पर कड़ी कार्रवाई किया जाएगा। तो इस तरीके से ना करें, अगर कोई किया है तो उसे वापस करें और सभी की मदद करें, क्योंकि ये न्यू के मिशन विजन के खिलाफ है और इस तरीके से करे जाने पे उस पर सख्त कार्रवाई किया जाएगा। कोशिश किया जा रहा है कि जो जिनके नहीं है कि मिलने के बावजूद या जनरेटेड हो गया है उस पर लिस्ट बन रहा है। लिस्ट अभी तक आप नहीं बनवा पाए हैं तो मेरे संपर्क करके लिस्ट दे दीजिए। कोशिश हम लोग कर रहे हैं कि दोबारा उस पर कुछ न कुछ कार्रवाई करके कंपनी के माध्यम से आईटी डिपार्टमेंट से बात करके उस पर कोई नया फेस जनरेट करने के या तो कोई नया सोल्यूशन निकाला जाएगा। और जिनके कोई अपलाइन हेल्प नहीं करते हैं तो कोशिश करेंगे कि सभी लोगों का हेल्प करते हैं। कंपनी का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है, कंपनी का ऑफिशियल मीटिंग वेबिनार सारे चीज़ होते हैं, आप लोग फॉलो करते रहें, देखते रहें और कोशिश करेंगे कि आप सभी का हेल्प हो। और काउंसलिंग लीडर हैं, मेंबर हैं, सबसे संपर्क करके आप आपको हर संभव सहायता किया जाएगा। आप बिल्कुल पूरी तरीके से काम कर सकते हैं बड़े स्तर पे। तो आने वाले समय में बहुत सारे बेनिफिट कंपनी के बोनस धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे और बेनिफिट होते जाएंगे। तो आप लोगों को मिल कर के काम करने की ज़रूरत है। कंपनी का मिशन विजन बिल्कुल ही अलग है बाकी प्लेटफॉर्म के तहत। एम एल सी आई के तहत काम करती है company, multi level crowd investing. अभी लॉकडाउन की स्थिति में बहुत सारे कंपनियां उतना ग्रोथ नहीं कर पाई है, उसी तरीके से कंपनी भी बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं, लेकिन फिर भी हम लोग बहुत ही अच्छी पैदान पे हैं और अच्छा ग्रोथ कर रही है कंपनी। आप लोग कंपनी का ग्रोथ ज़रूर देखे होंगे, अगर नहीं देखे होंगे तो हमेशा कंपनी के क्लोज क्लब की एक मीटिंग होती है, उसमें पूरी तरह से सारा डिटेल बताया जाता है। तो आप लोग ज़रूर शामिल हों और उस पर जानकारी ज़रूर लीजिए, क्योंकि उसमें सारे प्रोजेक्ट के बारे में बताया जाता है कि किस प्रोजेक्ट में कितना ग्रोथ हो रहा है, कहाँ कहाँ पे प्रोजेक्ट लग रहे हैं। तो जैसे जैसे अब काम बढ़ेगा वैसे वैसे कंपनी से ग्रोथ देखने को मिलेगा और उस अनुसार अब मुनाफा देखने को मिलेगा। तो सभी लोग इसमें कंपनी के न्यू के मिशन विजन में काम कर सकते हैं। इसमें कई तरीके से सभी तरीके से लीडर आकर के काम कर सकते हैं। जैसे बहुत सारे लीडर हैं जो केवल इस पे एजुकेशन के तहत काम करना चाहते हैं, एजुकेशन लेना चाहते हैं, तो इसमें पोर्टफोलियो कैसे बनाना है, वित्तीय एजुकेशन ले सकते हैं आ कर के। और दूसरा है कि इसके अलावा आप अगर चाहते हैं कि अपने बिजनेस को पूरे दुनिया तक फैलाएं तो आकर के यहाँ पे बिजनेस भी अपना फैला सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि वर्ल्ड वाइड बिजनेस में को-ओनरशिप बनने का बेहतरीन मौका में शामिल होना है तो आप शामिल होकर के भी इस अपॉर्चुनिटी का लाभ ले सकते हैं। तो बहुत सुनहरा मौका है। अभी समय आने वाले समय में धीरे धीरे सब सही हो रहा है तो सभी लोग इसमें आएंगे। अभी बिल्कुल सही समय है इसमें एंटर करने का और शामिल होकर के बेहतरीन अपना पोर्टफोलियो बनाने का। तो इसमें एंटर होकर के आप अपना पोर्टफोलियो बनाइए और अपने लाइफ में बेहतरीन पोर्टफोलियो बना करके एंजॉय करिए। जय हिंद, जय भारत। कोशिश करेंगे कि इसी तरीके से अगले वीडियो में कोई नया जानकारी के साथ आप लोग को आएँ और नई जानकारी दें। धन्यवाद।